बहुत-बहुत स्वागत है दर्शक को आप सभी का इस करिक्रम में जैसा कि हमने आप से वादा किया था हमाय साथ उस फिल्म के निर्माता इस वक्त है जो इस वक्त बहुत जबर्दस्त चर्चा में है वो फिल्म दबेटलाव भीमा कोरेगा हो आपका बहुत-बहुत स्वागत है जैवे इस करिक्रम की खास बात यह है कि आपके दर्शक लगातार मुझे मैसेज करकर के हमेशा से यह कह रहे ह करनी बार ऐसा हम देख पा रहे हैं कि कोई विक्ति जब आमबेटकरी विक्ति जब काम करने के सामने आया तो पूरा समाज उसके सहिता के लिए यूनत लगा हुआ है कि हम सब सहिता करना जाते है इस जबर्दस्त जो यह आपके लिए जो उब प्रेम है जो प्यार है उसके क्या कहना चाहता हूं और मैं उनका शुक्र गुजार हूं मैं आबारी हूं इतना रिणी हूं कि मैं यह व्यक्त नहीं कर सकता इतना सपोर्ट और सपोर्ट भी इसलिए है देखें लोग हमारे समाज के बहुत समझदार जानते हैं किया गलत है कौन सचा अलबी एक स्वार्ड के लिए करता और कौन समाज के लड़ाई लड़ता लोग जानते इसलिए धर हम सहे लगातार मैसे या रहे हैं कि हम आपकी favored करना चाहते हैं औरने कि आफेब लेकर तो बहुत चब्र ने सबी इंतजार कर रहे हैं कि कभ यह फिल्म आएगी कभ यह रिलीज होगी देखिए मैं मुझे भी व्यक्तिकत रूप से लोगों ने मेसेज किया कि सर हम कुछ आर्थिक मतद करना चाहते हैं आपको जब भी लगे आप मुझे बताना देखिए यह कितना बड़ा प्यार है यह क आपके फिल्म को समर्पी देख गाना अगर 15 लाख लोग एक दिन में देखते हैं तो यह चोटी चीज नहीं है ना हमारे आंबेड करी आंदोलन के लिए बहुत बढ़ी चीज है और चूंकि इसमें कॉलिटी है इसलिए लोगों ने देखा है है ना हमारी स्टैटेजी है हम कि यह सोशियो वार फिल्म है तो इसको मतलब यह आंबेड करी जनता का यह तुफा है दुनिया के लिए बता रहा है लिकिन एक चीज जो जैसे ही दो गाने रिलीज हुए और दो गाने की बीच सिर्फ टीजर रिलीज हुए हैं और साथ ही जो फिल्म का एक पोश्टर रिली ही है इस फिल्म की शूटिंग में जो बहुत बड़े-बड़े कलाकार अर्जुन रामपाल जैसे और सनी लियोनी जैसे भी कलाकारों ने आपके साथ काम किया है यह बताएं कि कैसा रहा आपका इनके साथ में काम करते हुए खास्ताव से जब आप भीमा को रिगाव जैसे उस ऐसे गंभीर विशेप और एतिहासिक विशेप पर काम करें उनका काम शांदार रहा हर एक कलाकार मजा हुआ कलाकार है इन लोगों को क्या कहने इनके मतलब अर्जुन रामपाल तो मतलब उनकी आवाज देखो उनकी आवाज और मेरी आवाज मिलती है देखना आप बिल जुन नामपाल देन दिगांगाना सुर्यवंशी और सनी लेवनी अभी कृष्णा अभीश्यक को जोड़ा है मिलिन गुनाजी है नामदेव जी है गोविन नामदेव जी तो यह बड़े-बड़े कलाकार है और स्टार कास बड़ी है तो इन्होंने बहुत अच्छे काम किय हैं और बहुत सयोग दिया उन्होंने मुझे मैं तो नया था देपी मैंने चुकी एक आयेस ऑफिसर डारेक्टर अपने आप होता है डिफॉल्ट लेकिन और मैंने चुकी मैं मुजिक फिल्में हूं 25 साल से हूं तो मुझे मालूम एक शेतर कैसा है लेकिन डारेक्शन का अन वह बहुत अच्छा रहा देख और विटमें जी जावेद अली जी और पांचमा मेरा ऐसे पांच गाने यह सारे गाने मैंने लिखे हैं और अभी तो दो ही आपको नजर आएंगे अब इसमें से तीन बड़े गाने हैं यानि कि यह गाना जो मैंने गाया वो और यह दो गान मॉंटेजस के हैं उसके लिए अलग से शूटिंग करने की जुरूत नहीं होती है तो यह ऐसे पांच गाने हैं पांच वह अपने आप में बड़े बड़े गाने हैं आप देखेंगे आपको मजा आएगा और शंदार काम हुआ है यह आंबेड करवादी लोगों की नाक का स कुछ vivaad भी जूडते चले जाते हैं फिल्मों के जब भी खासों से जब बात आमबेड करी किसी काम की होती है तो निश्चीत रुपसे उसके सहाथ में यह जुड़ जाते हैं एक विवाद जुड़ा है हालही में कहानियों को लेकर कहानी को लेकर कि को लेकर की कॉश्रिप बात में साफ कहे दूं कि मैं मेरा इतियास आप देख लिए देख लिजेगा मैंने किसी पे भी अन्याई की दुपार बात ही छोड़िया अगर मेरे पास जो भी बंदा आया ना वह सके चला गया लेकिन जो बंदा मुझे नीचा दिखाने के लिए आया तो फिर मैंने उसको सम इसे थे उनमें सुदार आया वह अभी हमारे साथ में हैं जो लोग सुदार नहीं पाए और उनको केवल पैसा चाहिए इस तरह की बात कर रहें ठीक है कोई बात नहीं अब मुझे मुझे गाली दे मुझे बूरा भला के इनको कुछ नहीं आता है यह तो आदमी ऐसा है पैस के साथ है सबी चाहते हिए फिल्म जल्दी से यल्ली रिलीज हो हम इसमें एक बात और जो जहां चाहेंगे उनके लेकर अ का मामला जो आया है जो बहुत दिन से चल रहा है यह भी एक मामला आया है इससे कोई दिक्कत आई है कोई फिल्म की शूटिंग में कोई परिशानिया ना कोई परिशानी नहीं आएगी लेकिन लगबग अरजुन नामपाल जी का थोड़ा काम बचा है लेकिन वह हमने उसमें सोच लिया है क्या करना है लेकिन मुझे नहीं लगता कि वह कोई तकलीब आएगी वह अनके बीच का मामला है मुझे मालूम नहीं है लेकिन हमें आशा है कि वह इसमें से वह चुकी उन्होंने मुझे बोला है हमने पूछा था उनसे कि हरे बन रमेज जी इसमें कोई तथ्य नहीं है तो यह मुझे बोला है मुझे मालूमने क्या है बहुत बहुत धन्यवाद आपका और दर्शकों हम इस कारेक्रम के अंद में एक बार फिर आप से अन्रोद करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसी वक्त कर ले और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक पहुचाए अपका बहुत बहुत दिन है थैंक यू